तो जैहिन जैभारत में दीपक रशी बाजारफाव यूटूब चैनल पर आपका अभिनंदन है दोस्तो आज की मनसोर मंडी की लसुन की आवक देख लेते हैं तीन दिनों के आवकाश के बाद सोमार को क्या आवक बनेगी टोटल तो दोस्तो आवक तो बंपर रहेगी क्योंकि तीन दिनों की मंडी है शुकरवार, शनीवार और रवीवार तो कल सोमार को आवक बंपर देखने को मिलेगी 12,000 बोरी के असपास आवक हाल फिलाल तक बन चुकी है 12,000 बोरी लसुन की आवक हाल फिलाल तक बढ़ चुकी है बाकी घपराने की कोई बात नहीं क्योंकि यह तीन दुनों की आवके है और दोस्तों बजार में कुछ ग्राकी है क्योंकि अभी पॉंगल जो त्योवार आएगा जिसे अपन मकरन सक्रांती केते हैं अपने आइधर और साउथ एरिया में पॉंगल केते हैं तो उसकी घ्राकी देखने को मिलेगी बजारों में तो बजारों पे कोई दबाव तो बहुत मुश्किल दिखता है बजारों में तेजी का रूखी देखने को मिल सकता है या समानता देखने को मिल सकती है मद्दी वाड़े की संभावना कम दिखती है क्योंकि हाल फिलाल 10-12 दिन पॉंगल की घ्राकी रहेगी साउथ में डिमांड बनेगी साउथ एरिया में माल जाता है वहाँ डिमांड बनेगी लसून की तो लसून के बजारों में तेजी की संभावना नजर आती है मद्दी की संभावना हाल फिलाल कम नजर आती है क्योंकि पॉंगल की घ्राकी देखने को मिलेगी बजारों में 14 तारीक 14 जनवरी तक पॉंगल देता है और मान के चलो 8 जनवरी 7, 5, 7, 8 जनवरी तक तो बजारों में घ्राकी देखने को मिलेगी बीज बीज में छुट्टियां भी काफी आएगी हाल फिलाल इस सोमार से जो सपता चलेगा उसमें तीन दीन की छुट्टियां आ जाएगी तो घबराने की बात नहीं 12 जार बोरी आवक है